नमस्कार दोस्तों मैं राहूल पटिल डारेक्टर अपका एक बार स्वागत करता हूँ सुफतामों की ऑफिशल यूटुब चैनल के उपर हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विशे के साथ आपके सामने उपस्तित होने जा रहा है इस बार का जो टॉपिक रहगा वो हमारा रहगा लवी नेशनल मेड़ीकल उनवर्सिटि के बारे में एक ऐसी उनिवर्सिटी जो यूक्रेइग के अंदर आई हुई है और जिसको मिनी जो सिटी है लवी हो कि भी आपको benefit मिल पाएं तो चलिए दोस्तों बात चुरू करते हैं लवीव नेस्टल Medical University के बारे में तो इसको डेनल हलस की लवीव नेस्टल मेडिकल उन्वरसिट की नाम से जाना जाता है जो की लवीव सिटी में आया हुआ है लवीव सिटी जो है वो करीबन की जो कैपिटल है योकरेंका वहां से करीबन पांत सो और चालिस किलमोटर जीतना दूर आया हुआ है बाइ रोड अगर आप ट्राविल करेंगे तो चे से साथ गंटा लगना है आपको पाइ ट्रेन भी अगर ट्राविल करेंगे तो चे से साथ गंटा लगना है वहां पे और अगर पाइ फ्लाइट ट्राविल करते हैं तो करीबन एक गंटा और दस मिनीट तक का डिउरेशन लगेगा कैपिटल से दूसरी बात बताते है तो लविव जो सीटी है वहां पे इंटरनेशनल एरपोर्ट भी अविलेबल है यानि कि आप अगर इंडिया से ट्राविल करते हो तो वाया वाया कोई फ्लाइट लेनी की ज़रूरत नहीं है आप डाइरेक्ली लविव में भी लैंड कर सकते हो और ल लविव लविव सीटी के अगर लोकेशन की बात करेंगे तो पॉलेंड बॉर्डर से करीबन 70 किलोमेटर की डिस्टेंस पे आया हुआ है मींस कि युरोप के एकदम नजदिक आया हुआ सीटी है दूसरा वहां से अंगेरी भी नजदीक में हो जाता है वहां से श्लोवी के भी नजदिक में हो जाता है आपको तो यूरोप से बहुत नजदिक हाया हुआ है दूसरा अगर transportation की जो हमने बात की वहाँ पर railway की अगर बात करेंगे तो लव यू का realization सबसे पूराना realization मना जाता है यूकरेंग के अंदर population की बात करेंगे सब city की comparison में ज्यादा देखने को मिलेगा reason एक ही है कि लव जो है वो tourism place है अगर university के बारे में हम लोग बात करेंगे तो करीबन 1784 के अंदर इसका establishment हुआ था और different different नाम से उसको जाना जाता है पहले उसको लवोव के नाम से लवोव national medical university या state university की नाम से जो बोलाया जाता था दीरे दीरे करके उसके नाम चेंज होते गए और अभी आखिर में जो नाम से उसको जाना जाता है वो है लवी नेस्टल मेटिकल अगर university की बात करेंगे तो करीबन six faculties वहां पे अविलिबल different kind of six faculties यसे डेंडरिश्री medicine है, pharmacy, like that और जो department है वहां पे करीबन 78 departments है वहां पे जिसमें 48 जो है वो clinical department है सिर्फ 14 जो है वो academic building है जिसके इंदर different different division की पढ़ाई होती है वहां पे और 41 जितना affiliated hospitals है and अगर bedding capacity की बात करेंगे तो करीबन more than 3000 bedding capacity के hospital से यह सब मिला के means जो practical exposure है वो काफी बढ़िया है खुद का university का simulation center भी वहां पे है university का जो establishment है वो करीबन 1784 को हुआ था लेकिन जो foreign student की वहां पे जब से present शुरू हुई है वो करीबन 1961 से वहां पे foreign की student आने शुरू हुए है और आज तक करीबन 3000 से ज्यादा student ने वहां से पढ़ाई complete कर ली है और आज की date में अपनी country के अंदर वो अपने practice कर रहे है जिसमें Europe, Asia, Africa और Latin America की student भी मौझूद है उसके अलावा बात करेंगे तो करीबन 300 जितने student ने उनका post graduation का study वहां से complete किया है और 70 plus student ने वहां से PhD के degree हासिल की है अगर accreditation के बारे में बात करेंगे तो university के पास MCI का accreditation है ही already WHO के अंदर भी accredited है उसके अलावा ECFMG जो है जो की required है USA में अगर आपको PG करने के लिए जाना है तो उसके लिए तो ECFMG से भी वो accredited है student strength की अगर बात करेंगे तो 2019 से 2020 के अंदर करीबन साड़े तेरा सो student ने वहां पर admission लिया था जिसमें से 47 plus country के student वहां पर मौझूद है आज की date में और चयादा तर जो student है वो 96% जितने student है वहां पर English में पढ़ाई कर रहे बाकि तो university wise अगर medical की पढ़ाई करना चाहते है और अगर proper option चाहिए उक्रेंग के अंदर तो western part के अंदर यह कि बढ़िया उपसा option आप किसको बोल सकते हो और दुसरा main चीज है यहां पर अगर आपको जाना है तो कैसे जा सकते है तो बहुत simple से तरीके यह वहाँ पर अवियू के अंदर खुद का international airport है तो directly इस flight जो वहाँ पर connected रहती है अगर लवीू के अंदर आपको जाना है तो वाया क्यू होके भी flight जाती है वाया पोलेंड होके भी flight जाती है वाया तर्की होके भी flight जाती है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही next जो वीडियो रहेगा उसके अंदर हम लोग बात करेंगे लवीव नेसल मेडिकल इनुपसिटी की fees के बारे में उसके accommodation part के बारे में उसके living standard के बारे में और कुछ hidden facts जो है लवीव के जो कोई आपको बताने को ट्राइ नहीं करेगा वो चीजे भी आपको वहाँ पर जानने को मिलेगी तो शायद आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें as well as अगर subscribe ना किया and कोई भी question आपके mind में या कोई topic आपको ऐसा लग रहा है जो आपको जानना ज़रूरी है तो नीचे comment section में comment भी कर सकते है website के chat section में जाके chat भी कर सकते है as well as आप जो दिये गए number में आप पर जाके call करके बाद भी कर सकते है तो आज के लिए इतना ही दूस्तो जान्जबाद take care